असलाम लेकुम एनके आपकी खिद्मत में हाजिर है आज हम बनाएंगे दाल गोश्ट चलिए देखते हैं एक कटूरी तुवर की दाल एक कटूरी लाल मसूर की दाल है आधी कटूरी मूं की दाल है आधी कटूरी चनी की दाल है दो मीडियम साइज के प्यास है एक मीडियम साइज का टमाटर है और दो बड़े चमच अद्रक लसन और जीरा का पेस्ट है एक छोटा चमश लालमिश पाउडर है, एक छोटा चमश धनिया का पाउडर है, दो छोटे चमश हल्दी पाउडर है, दो छोटे चमश नमक है, आधा छोटा चमश गरम मसाला है आधा किलो गोश्ट है, आधा किलो लौकी है बगार के लिए हम प्याज, अख्की धनिया और कालिम रिज करेंगे सबसे पहले हम दाल को पका लेंगे दाल में आप तेज़ पत्ता डाल दें और दालचनी की लकड़ी डाल दें एक बड़ा चमच हल्दी का पाउडर डाल लें और आधा चमच नमक डाल लें और तीन से चार सीटी ले ले, अब हम गोश को पका लेंगे सबसे पहले प्यास को हलका ब्राउन कर लेंगे, फिर हम उसमें गोश दालेंगे गोश को थोड़ा भून के अब उसमें हम अध्रक लास्वन का पेस्ट लाल देंगे और जितने सारे मसालेते वो भी हम इसमें एड्ट कर लेंगे मीडियम फ्लेम बे पास सेछे سीटी लेड़ा गोश्च गल गया है अब हम इसमें लौकी डालके एक सीटी ले लेंगे ताकि गोश्च और लौकी दोनों और अच्छे तरीके से गल जाए देखिए दाल गल गई है अब इसे हम चला लेंगे और जो हमने गोश्च का सालन तयार किया था अब इसे डाल कर इसे अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे आप दाल में जरा सा पानी जादा ही रखें क्योंकि दाल थंडी होने पर गारी हो जाती है दो चम्मच ओईल ले ले और इसमें धनिया कालिम रीज और प्यास को अच्छी तरह से फ्राई कर ले फिर इसे पीस ले देखिए पेस्ट तयार है अब इसे हम दाल में दाल कर एक उबालाने तक इसे पका लेंगे झाल में दाल कर लेंगे दाल उबल गई है अब इसमें हम तड़का लगा लेंगे अब हमारी दाल पूरी तरह से तयार हो गई है अब इससे हम सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे अब हमारी दाल कोश बड़े ही मज़े का लेंगे बना है आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बहुत सारी दुआओं के साथ नास को दीजिए इजासत अला हाफिस लाएपिस ये जर बहुत सारी ऑाखिस आपको कीजिए पुर्ट नास झाल झाल